नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes। दोस्तों, Boiling Pool Regimes या Pool boiling regimes सब्जेक्ट आपका heat and mass transfer, जिसमें Boiling Pool Regimes या कई बार इसको Boiling Curve के नाम से भी बोला जाता है या Boiling Curve के नाम से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज के वीडियो में हम Boiling Pool Regimes के बारे में जानेंगे, ये क्या होती है और इसमें जो डिफरेंट फेजेस होते हैं, चार फेज होते हैं, इन फेजेस का क्या मतलब है। तो आइए दोस्तों देखते हैं Boiling Curve और Boiling Pool Regimes. तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में पहली बार हैं, जो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या जो ऑलरेडी बात कर रहे हैं फिर भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक भी करें। तो Boiling Pool Regimes मीन्स सबसे पहले बॉइलिंग क्या है और ये कैसे होती है, हम सबसे पहले इसके ऊपर बात करेंगे, बॉइलिंग क्या है और बॉइलिंग कैसे होती है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि जो हमारा बॉइलिंग है, boiling occurs at solid liquid interface when we heat to it. जब हम इसको गर्म करते हैं, मान लो कि आप एक किसी भी कंटेनर में पानी को लेते हैं, वो पानी को गैस चूल्हे पर रख दें और गैस को चालू कर दें, तो जो आपके कंटेनर का बॉटम सरफेस है, सॉलिड सरफेस है, नीचे से हीट आ रही है, तो सॉलिड सरफेस से लिक्विड में जो हीट ट्रांसफर होगी, तो यहां पे क्या होगी, बॉइलिंग क्रिएट होगी। Boiling occur at solid and liquid interface when it is heated by the source of heat. अब इसमें जो पूल बॉइलिंग है, पूल बॉइलिंग के अंदर बेसिकली चार प्रोसेस होती हैं या चार फेजेस हैं जो कि आपको मिलते हैं, जिसमें सबसे पहले आपका आता है नेचुरल कन्वेक्शन। अब इन नेचुरल कन्वेक्शन क्या होता है, तो इसमें आपको ये ध्यान देना है कि नेचुरल कन्वेक्शन है जो, ये आपको एक तो ग्राफ को भी ऑब्जर्व करना है और साथ ही आपको ये नीचे भी ऑब्जर्व करना है, जो कि आपका सॉलिड लिक्विड सॉरी जो कि आपका कंटेनर के अंदर हमने लिक्विड के लिए लिया है। अब मान लो कि इनिशियल जब आप सैचुरेशन टेम्परेचर पे इस लिक्विड के लिए गर्म करेंगे हीट करते हैं किसी भी सोर्स ऑफ हीट से या किसी बर्नर से, तो एक्चुअल में क्या होगा, सबसे पहले इस कंटेनर का जो सबसे बॉटम वाला सॉलिड सरफेस है ये आपका क्या होगा, गर्म होगा। और इस सॉलिड सरफेस के कांटेक्ट में जो पानी के वाटर मॉलिक्यूल्स हैं नीचे वाले सरफेस में, जो सरफेस गर्म हो रहा है, तो वहां से क्या होगी, हीट फिर ट्रांसफर होती है। अब ये जो हीट है, ये हीट इसमें कंटेनर के अंदर जो आपका लिक्विड है इसमें कोई मोशन नहीं हो रहा है, स्टेशनरी है। अब इसमें इनिशियल जैसे आपका बॉटम सरफेस हीट होगा तो यहां से आपकी हीट ट्रांसफर होगी डायरेक्ट लिक्विड के अंदर। और ये हीट ट्रांसफर किस कारण से होगी, क्योंकि जो वाटर मॉलिक्यूल्स आपके बॉटम सरफेस पे होते हैं और बॉटम सरफेस आपका हीट हो रहा है क्योंकि उसके जस्ट नीचे आग जल रही है, तो ए वाले पानी की क्या होगी, डेंसिटी कम हो जाएगी, क्योंकि ये पानी हल्का होगा और इसके जस्ट ऊपर जो पानी भरा हुआ है, जैसे आप ऊपर थिकनेस में जाएंगे वो पानी आपको ठंडा मीन्स नॉर्मल पानी मिलेगा। तो due to density difference this water move to upward and upper water move to downward due to convection heat transfer. Means यहां पे जो हीट ट्रांसफर होगी वो कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर होगी या नेचुरल कन्वेक्शन होगा। कन्वेक्शन के कारण ये पानी है जो कि मिक्स होगा। तो जो आपका ये हीट सोर्स वाला फर्स्ट आपका टैंक है जहां पे हम एरो के थ्रू इंडिकेट कर रहे हैं, तो ये क्या है कि नीचे का सरफेस जब सॉलिड सरफेस इस कंटेनर का गर्म हो जाता है तो जो वाटर मॉलिक्यूल्स वाटर पार्टिकल्स इसके कांटेक्ट में हैं वो आपके क्या होंगे, जल्दी गर्म होंगे, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो जैसे टेम्परेचर आपका इंक्रीज होगा तो ये क्या होगा, डेंसिटी डिफरेंस के कारण ऊपर की ओर मूव करते हैं और जो ठंडा पानी है उसकी डेंसिटी ज्यादा है तो वो नीचे की ओर आएगा। तो here first natural convection process the heat is transfer from solid surface to liquid by natural convection. Means यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर होगी स्पेस में वो किसके कारण होगी, नेचुरल कन्वेक्शन के कारण होगी। यहाँ पे कोई भी बबल्स नहीं मर रहे पानी के, सिर्फ आपका पानी है जो नीचे वाला हीट हो रहा है, हीट हो गया है, जिसके कारण यहाँ से, जिससे यहाँ से आपकी जो हीट है वो मूव्स कर देगी कहाँ पे, अपवर्ड, ऊपर पानी की ओर, क्योंकि ऊपर का पानी आपका ठंडा है तो ऊपर का पानी नीचे आएगा और नीचे का पानी गर्म होते हुए ऊपर जाएगा। तो ये जो पानी मिक्स होगा या यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर होगा इस कर्व में ए से बी के बीच में, यहाँ पे नेचुरल कन्वेक्शंस के कारण हीट फ्लो होती है या हीट ट्रांसफर होती है, किसमें, लिक्विड में।
तो इसका नीचे आपका लिक्विड का डायग्राम है, एक कंटेनर है, सभी फेसेस के नीचे लिक्विड के डायग्राम को रिप्रेजेंट किया है, जिससे आपको समझने में आसानी हो कि शुरुआत में आप अपने घर पे एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ही कर रहे हैं। तो ये गंजी के अंदर आप 200-250 ग्राम पानी को लीजिए और उसको गैस पर रखिए और गैस को चालू करिए। तो स्टार्टिंग में आपका क्या होगा, बिना कोई बबल बने हुए, बिना बबल बने आपका पानी क्या होगा, हीट होगा। पानी हीट होगा तो जो नीचे वाला सरफेस पे वाटर है, वाटर की लेयर या वाटर मॉलिक्यूल्स, वो जब हीट को एब्जॉर्ब करेंगे तो उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, जिसके कारण हीट फ्लक्स भी इंक्रीज हो रहा है और ये लाइट भी होगा, और इसके ऊपर वाली पानी की लेयर है वो क्या है, हैवी है। तो ये पानी जो गर्म है वो ऊपर की ओर मूव करेगा और जो ठंडा है वो नीचे की ओर मूव करेगा। तो here heat transfer take due to natural convection. और in the graph this phase heat flux increase from A to B. इसमें जो हीट फ्लक्स है वो इंक्रीज हो रहा है ए से बी तक, क्योंकि ऑन वर्टिकल एक्सिस भी represent heat flux Q and on horizontal axis भी represent excess temperature in degree. Excess temperature means T superheated minus T saturated. तो यहाँ पे फर्स्ट जो है, फर्स्ट में हम ए से बी तक आपका फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है एक्सेस टेम्परेचर जब हम इसको हीट कर रहे हैं। इसके बाद हम सेकंड फेज पे पहुंचेंगे तो सेकंड फेज है आपका न्यूक्लिएट। न्यूक्लिएट वाला जो है ये बी से सी तक का फेज है। कई जगह पे आपका न्यूक्लिएट वाला पोर्शन दो पार्ट में मिलेगा, न्यूक्लिएट फर्स्ट, न्यूक्लिएट सेकंड। यहाँ पे हम एक ही पार्ट के थ्रू रिप्रेजेंट करेंगे न्यूक्लिएट के लिए कि न्यूक्लिएट क्या होता है। तो मान लो कि अब हम पॉइंट बी पे पहुंच गए, अब हम सेकंड कंटेनर में, इसके बाद हम फिर हीट को हिट करते हैं, हीट को इंक्रीज करते हैं। फिर से बी पे पहुंचने के बाद हीट को हम रोकते नहीं है, कंटिन्यू हीट करते हैं। तो यहां से अब हमको क्या होगा, अब सेकंड वाला जो आपका डायग्राम है इसमें आप देख पा रहे होंगे कि सेकंड इसमें आपके क्या है, बबल्स बन रहे। तो जब पॉइंट बी पे पहुंचने के बाद हम फर्दर कंटिन्यू हीटिंग करते हैं तो क्या होता है कि जो बॉटम वाले सॉलिड सरफेस पे वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो अनस्टेबल होते हैं और बबल फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। और जब ये बबल्स बनते हैं तो ये बबल्स आपके मूव करते हैं ऊपर की ओर, जिसके कारण हीट फ्लक्स भी आपका इंक्रीज हो रहा है हीट फ्लक्स आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि ये बबल्स इस पानी के अंदर बॉटम से अपर की ओर ट्रेवल करेंगे और ऊपर जो पानी है वो ठंडा है, उसका टेम्परेचर कम है, तो ये ऊपर पहुँचने से पहले ही ये क्या होंगे, उसके अंदर कोलेप्स हो जाएँगे। कोलेप्स होते हैं तो जो हीट फ्लक्स है वो आपका इंक्रीज होता है बी से लेके सी तक, क्योंकि एक तो आप हीट भी कर रहे हैं, दूसरा बबल्स कोलेप्स भी होंगे, तो यहाँ पे जो आपका हीट फ्लक्स है वो बी से इंक्रीज हो रहा है सी तक, और पॉइंट सी जो होता है it is a maximum heat flux and point C known as critical point. इसको हम क्रिटिकल पॉइंट बोलते हैं कि इस पॉइंट तक आपका जो यदि आप हीट करते हो तो हीट गर्म करते हो किसी सोर्स ऑफ हीट से, तो इसका जो हीट फ्लक्स है वो इंक्रीज होता है और उस पॉइंट तक मैक्सिमम पाया जाता है। और जो पॉइंट है आपका सी, जिसको हम क्रिटिकल पॉइंट बोलते हैं। अब जैसे हम पॉइंट सी पे पहुँचते हैं तो ये आपका जो न्यूक्लिएशन है, न्यूक्लिएट वाला पोर्शन है, ये कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि इसमें बबल्स फॉर्मेशन स्टार्ट होती है और इसके बाद ये बबल्स ऊपर फ्री सरफेस पे पानी के ऊपर सबसे टॉप पे पहुँचने से पहले ही कोलेप्स हो जाते हैं, क्योंकि ऊपर का पानी ठंडा होता है या उसका तापमान कम होता है और जो नीचे सॉलिड सरफेस के कांटेक्ट में है उसका तापमान ज़्यादा होता है। तो जब ये कोलेप्स होते हैं तो इसके कारण क्या है, फ्लक्स आपका इंक्रीज होकर मैक्सिमम पहुँच गया। अब इसके बाद जो नेक्स्ट फेसेस आपका आता है, नेक्स्ट फेसेस में हम क्या करते हैं कि जो आपका नेक्स्ट फेस है ये फेस है ट्रांजिशन फेस। अब ट्रांजिशन फेसेस में यदि आप देखेंगे तो इसमें आपको थर्ड, इसमें जब आप ऑब्जर्व करेंगे ट्रांजिशन वाले में, तो इसमें आपको देखना है कि इसमें जो बबल्स की कम संख्या है वो ज्यादा है। क्यों? क्योंकि if further भी increase the temperature at point C, यदि हम पॉइंट सी पे पहुँचने के बाद यदि फर्दर टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो ज्यादा बबल्स बनते हैं, और ज्यादा बबल्स बनते हैं तो जो नीचे वाला सॉलिड सरफेस है बॉटम वाला, जहाँ पे हीट आपको डायरेक्ट हिट कर रही है, इस सरफेस पे बहुत सारे बबल्स की है जो कि फॉर्मेशन होता है, और कुछ बबल्स आपके ऊपर जाके कोलेप्स होके दो बबल्स मिलके एक बड़ा बबल्स बना लेते हैं, बड़ी जगह को कवर कर लेते हैं। तो जो हीट है, ये हीट का फ्लो क्या होता है कि घट जाता है। हीट फ्लक्स आपका सी के बाद इंक्रीज होने की जगह क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, कम हो रहा है, क्योंकि जो बबल्स हैं नीचे बॉटम वाले सरफेस पूरे इस पे लार्ज अमाउंट में बबल्स फॉर्मेशन हुआ है, तो ये बबल्स हीट के ट्रांसफर को क्या करते हैं, रजिस्ट करते हैं, रोकते हैं, क्योंकि ये एक आपका प्रतिरोध है कि इस बबल्स हैं जो हीट आपकी यहाँ आ रही तो इसके बाद हीट को ऊपर मूव करना चाहिए, लेकिन ये बीच में एक क्या हो गई, एक बाउंडेशन हो गई।
as a insulator. तो ये जब हमारे बबल्स बहुत सारे बनते हैं फर्दर हीट करने पे, तो सी से डी तक जो आपका है वो हीट फ्लक्स आपका क्या होता है, डिक्रीज होता है। At point D the heat flux is minimum. Point D पे आपका हीट फ्लक्स है जो कि मिनिमम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपकी जो बबल्स हैं वो इसके हीट के फ्लो को, के हीट आपकी फ्लो हो बॉटम से पानी लिक्विड के अंदर सॉलिड सरफेस से, उसको रजिस्ट करने के लिए क्या बीच में आपका क्या आ रहा है, लार्ज अमाउंट में या मोर अमाउंट में बबल्स फॉर्म हुए हैं जो कि बॉटम सरफेस पे स्टेबल हैं, अनस्टेबल नहीं स्टेबल हैं, मैक्सिमम स्टेबल हैं और कुछ आपके मूव करके ऊपर निकल रहे हैं। तो ये वाला जो पोर्शन कहलाता है इसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन बॉइलिंग रिजाइम regimes. इसके बाद हम नेक्स्ट पे पहुंचते हैं, सी से डी के बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने के लिए आपको हीट सप्लाई को कम नहीं करना है, कंटिन्यू इसके आगे आपको हीट करना है। तो डी से यदि हम ई वाले पोर्शन की बात करें तो ये वाला जो पोर्शन कहलाता है ये कहलाता है फिल्म बॉइलिंग regimes. इसमें एक्चुअल में होता क्या है, अब मान लो कि आप डी पॉइंट पे खड़े हैं और आप कंटिन्यू हीट सप्लाई कर रहे हैं या कंटिन्यू गर्म करते जा रहे हैं, तो अब जो बबल्स हैं ये बबल्स पूरे सरफेस को कंप्लीटली कवर्ड कर देंगे। जैसे कि आपका ट्रांजिशन फेस में बीच-बीच में थोड़ा सा गैप दिख रहा है, कम बबल्स हैं, लेकिन जो आपका फिल्म बॉइलिंग है इसमें क्या है कि आपका जो बॉटम वाला सरफेस है जो हीट सोर्स के कांटेक्ट में है, ये पूरा सरफेस आपका कवर हो जाता है, ढक जाता है। किससे? एक बबल्स की लेयर से। अब ये completely surface covered by the film of bubble, bubbles film से कवर हो गया। And some layers of bubble films form at up, क्योंकि जो ऊपर मूव कर रहे थे वो कोलेप्स होते हुए एक से जाके दो मिल गए, फिर तीन मिल गए, तो ये ज्यादा एरिया को ऊपर भी कवर करते जा रहे और नीचे का पूरा हिटिंग सरफेस जहां पे हीट सोर्स हिट कर रही है, ये सरफेस पूरा कवर्ड कंप्लीटली कर लिया। तो अब क्या होगा, अब इस पोर्शन में जो हीट ट्रांसफर होगी सॉलिड से लिक्विड में, वो हीट ट्रांसफर होती है ड्यू टू रेडिएशन, कन्वेक्शन से नहीं होगी, कंडक्शन से नहीं होगी, किससे होगी? रेडिएशन। रेडिएशन के कारण जो हीट है वो ट्रांसफर होती है, जिसके कारण आपका हीट फ्लक्स फर्दर इंक्रीज होता है डी से लेके ई तक। एंड पॉइंट ई पे जो हीट फ्लक्स होता है, at this point heat flux is maximum. इस जगह पे आपका हीट फ्लक्स है जो कि मैक्सिमम होता है। और इसमें जो आपकी कंप्लीटली कवर्ड कर रही है बबल्स की लेयर, नीचे वाले बॉटम सरफेस को कंटेनर के, इसको हम बोलते हैं फिल्म बॉइलिंग रिजाइम, क्योंकि ये एक फिल्म के रूप में उसको ढक के रखी हुई है, जिसके कारण ये जो फिल्म है, this film work as a insulator. ये फिल्म किस तरह काम करती है? एज ए इंसुलेटर काम करती है। और इंसुलेटर आप जानते हो कि इंसुलेटर हीट को ट्रांसफर नहीं होने देता, तो इंसुलेटर जब हीट को ट्रांसफर नहीं होने देगा तो यहाँ पे क्या होगा, हीट जो ट्रांसफर होगी वो रेडिएशंस के कारण होगी, और रेडिएशंस के कारण आपकी हीट ट्रांसफर हो रही है। फर्दर यदि हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं इसके बाद तो क्या होगा, आपका जो हीट फ्लक्स है वो डी से लेके ई तक इंक्रीज हो रहा है, जहां पे आपका मैक्सिमम हीट फ्लक्स पहुंच रहा है। तो these are the four phases of boiling pool regimes. Natural convection first initial, second nucleate, third transition और फोर्थ जो आपका पाया जाता है वो फिल्म बॉइलिंग रिजाइम पाया जाता है। और फिल्म बॉइलिंग रिजाइम में आपकी जो हीट ट्रांसफर होती है वो किसके कारण होती है, रेडिएशन के कारण होती है। ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.